कि नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त आपका होस्ट आरके और आप देख रहें आरके ट्रेडिंग दोस्तों यह लाइव मार्केट का सेशन है समय दो एक बच के चौंतिस में पच्पन सेकेंड हो रहें यह तो वह एक ट्रेड है जो मैंने सुभा में लाइफ शेशन में जो लेता हूं लिया था आइसे से बैंक का दोस्तों क्वांटिटी का ऑट्मेंटरी बाइस सेल सिगनल पर तो वही ट्रेड है भारत फोर्ज में नहीं हुआ तो मैं बना हुआ यहां पर यह बात करूंगा मैं यहां पर सिप्टैठरी आया हूं नहीं बच मैंने सब्सक्राइब करने लिटबर मों वारइगा आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल पर देखिए मैं आपको दिखाना चाहूंगा आप लोग उस वीडियो को देख लिजे पहले 10,000 का वीडियो जब तक से तो सेक्टर में किस तरह का सेक्टर में स्टॉक होना चाहिए कैसा स्टॉक होना चाहिए कितने कॉंटिटी में होने चाहिए 25,000 अगर आपके पास है तो तो उसको किस तरह की स्टॉक में टेड करने चाहिए यहां पर मैं बताऊंगा तो चलिए दोस्तों सबसे पहल दूर्ण को यहां पर मैंने ले आया है हो यह सेक्टर वाइज भी है कि स्टोकश का नाम सैक्टर करेंट मार्केट ब्डाइस कॉंटिटि टोटल एमऑंट कितना इंवेश्ट होगा टोटल एमांट कितना इंवेश्ट होगा यह लिखेगा टोटल इंवेश्टमेंट यहाँ पर तो हम लोग इस सारे को डिलीट कर देते हैं यह भी हटा दिया अब हम लोग एक करके सुरू करेंगे 25,000 के लिए 25,000 रुपया के लिए किस तरह की स्टॉक्स में आपको इंवेश् करना चाहिए इंवेश्मेंट किसी एक तो स्टॉक्स में नहीं होना चाहिए उसको डाइवर्सिफाय कर ले तो आपका रिस्क कम हो जाता है अब देखिए सपोज में आम आदमी के बात करूं वीडियो था पुरा दिहान से सुनेगा एक आम आदमी को यह नहीं पता होता है क किस तरह के चार्ट होते हैं श्टॉक्स के कि तरह का मोमेंट होता है तो कैसे बाड़ुद्ल स्टॉक्स में ट्रेद कर इंवेश्टकर आई सालिये इंवेस्मेंट करे अविस्था इस सींपल फॉर्मूला बताया है आपको आंँछ सम्झाना हूँ सबसे माले सबसे पहले और प्रущ ने सबसे पहले जब oko rest मौणीग में सबसे पहले उठेगे दोस्तों मैं चल्क मेरा चल्ट को क्या करे का बवर्ष में उठेगा तो वो कौन बनाता है ठीक है हमको यहां पर इस चीज को देखना है कि वो बनाता कौन है वो कौन सी कंपनी बनाता है तो हमने यहां पर जानते हैं कि एक कंपनी है डावर जो पेस्ट भी बनाती है जो टूथ पेस्ट भी बनाती है तूथ बरस भी बनाती है इसके साथ हिंदुस्त प्रोइक लिए या फेस्ट लिया उसके बाद हम लोग क्या कि उसका नमनेजर क्लिखने के भाए टो छ व्यूंट लेंगे शकाउलने को दिमें मुझाने की में एक लग है यहां के लिफ आपको से प्लाइश्ट मेरे सिंपल एक आम आदमी के नजरिये से ये 25,000 का पॉर्टफोलियो बनाने की कोशिस कर रहा हूं तो harbar हमारे brush paste सुभा के काम में आगया已經 इसके साथ ही इसके साथ ही एक और है जिसका नाम है बजाज consumer is stocks का नाम है बजाज consumer इसको जो को हम अन्याब आप यहाँ पर देखेंगे यह तीनो συक्टर में आ जयते हैं यह तीनों ही हमारा शेकल जक्तों कर लिखी है अब हैं डिक स निसमें कर लिशन, सभर ले लिए, बहुत कर लिया तो अब क्या करेंगे? उसके वाद आप क्या करेंगे? आप को धरेस कपड़ा पहने começa से पहली बात कपड़ा पहनेंगे या झालीặt काँगे है और फेसीड को फोड़ंए ध셔ских ने थीजे lost कॉन फूद को बहुत है क्वाक मैं इतढ़ करखके दो मैं यह फूदselves है तो में यहां ऐन आपने नहा लिए ब्रॉष कर लिया के लैक नास्ता करेंगा सोल चीटर वटारफटा कि यहांहे सब्सक्राइब अबाइब धिर्शन इसका नाम अड़क ब्रांड में Grow तो आप लोग ब्रांट नहीं जानते होंगे आदिती बिडला फेशन के अंदर आता है कौन से बता पिटर इंगलेंड लुई फिलिप टेंच बहुत इस्का बिडला फैशन न dep है कि तो आदित पिड़ला फैसन का आता है जो ब्रांड इसके अंदर वो बनता है लुई फिलिप पीटर इंगलेंड लीवा जात में वैन हुषेन वैन हुषेन के साथ एक मिनट दोस्का फिर कॉल लागया वैन हुषेन के बाद आता है एक और कोई ब्रांड है बुल रहा हूं वैन हुषेन लीवा पीटर इंगलेंड लिलेंग कलब यह सारे फैसन ब्रांड हो गए इसके कपड़ा क्लॉथिंग के तो इसके अलाबा एक और इसका नाम ब्रांड विमिटेट भी आप सकते है तो हमने कपड़ा भी प material पछिते सहकते हैं मान लेते हैं consumer goods में आज जatा है इसको मैं फिलाल यहां पर कंजूमर गूर्शी रखोंगा जो यह रिटेल लिख सकते हैं इसको मैं रिटेल देता हूं इसको मैं यहां लिख देता हूं टूरिज्म ठीक है थॉमस कुक एक इस्टॉक का नाम है आप लोग साहर जानते हो नहीं जानते हो ज़रू सर्च कर लिजेगा बहुत अच्छी कमपनी और साथ ही पिक्चर भी देखने का सौकिन होता है आम आत्मी चोटा आत्मी की एकाद सब्सक्राइब एकाद पिक्चर दे लेकिन मैं इसको इंटर्टेन्मेंट में फिलाल रखते हैं मीडिया सेक्टर का स्टॉक्स हो गया अनुक्स लीजर तो अब गूम भी लिया फिल्म भी देख लिया ये काम आदमी कोई दिकर ने सुभा का दिंचरिया के हिसाब से हम लोग स्टॉक्स सेलेक्ट करते जा रहे ह तो उसके पाद जब यह घूम लिया फिल लिया सब काम कर लिया तब वह क्या करेगा तो अब हो कुछ पैसा आगर उसके hangiver जाता है तो जमां करें तो और दो कुछ पैसा बच ज्यादा बोगोग पैसे को झमा करें पैसा जमा करेंगा बेंक बैंक में यहाँ पर मैंने ज्यादा ध्यान रखा है शोटे बी हो और अच्छे फंडामेंटल वाले बैंक को और अच्छे ग्रूतर रिश्यों का होना चीज हिसके लिए मैंने कैड tolerate कि में पहला यहां पर मैंने banking यह bank लिख दिया इससे आपको पता चल जागा दूसरा federal bank के बाद जो है मैंने रखा तो उसको रखा IDFC first bank को एक मुनेट उसको इसका size में बढ़ा दूँ IDFC First Bank को मैंने यहाँ पर IDFC First Bank के प्राइवेट सेक्टर का बैंक है यह दोनों ठीक है यह प्राइवेट बैंक के याद रखेगा उसके बाद कुछ सरकारी बैंक से काम नहीं चलेगा सरकारी बैंक भी मैंने रखा तो उसमें मैंने इंडियन बैंक को सलेक्ट किया दोस्तों और सके अलाबा मैंने सलेक्ष क्या पारब्द्ध कमीं की सफित्व कर दिया आपैसे तो तो इसने और शुल्थ कहते हैं तो जो जाता है तो ऑब गूआ झाल तुम सामने की तुम पंखा जो चल रहा वो यूज कर रहा वो कौन बनाता है चुकि उसके विदिंचरिया में वुची सामिले तो उसको बनाता है है वल्स पहला इस्टोक कंजूमर गूर्स में हैवल्स हमने रख दिया है वर इसको नहीं यहां पर लिग दिया एक मनद दूस्तर फिर कॉले अब देखे हैवल्स बनाता है एसी बनाता है आपको पता है आपको कंजूमर पूर्स बनाता है जिसमें की लाइट वल्प पंखा टीवी यह सारी चीज़ें आती है इसके अलावा एक और कंपनी है वो है भोल्टास अब बोल्टास भी यहां पर वहत्ति जाएगा तो खरीज स से पहले और यह कपड़ा लेने से पहले आप जड़ा यहां पर ध्यान देजिए मैं इसको यहां से हटा दूंगा यहां पर से मैं इसको हटाऊंगा और यहां पर रखूंगा यह दो जगह मैंने जो खाली रखा वह क्यों रखा है जब यह कपड़ा खरीदेगा तो तो आप भी टू रिटेल ठीक है भी टू रिटेल चाहे भी मार्ट चाहे डी मार्ट आप मैंने यहां भी टू रिटेल को रखा है चुकि मैंने का कि मैं छोटे प्राइज वाले स्टॉक्स को रखूंगा ताकि ज्यादा से ज्यादा स्टॉक्स आपके पास यहां पर आ सके तो यह तेल इस्टोर ही है ठीक है उसको ध्यान रखें यानि फिर से हम लोग सेरियल वाज देखते हैं एक आम आदमी सो के जब उठा तो सबसे पहले ब्रश किया ब्रश करने के बाद उसने क्या क्या असनान क्या उसावर लिया उसके आद उसने तेल लगाया ने तयार हुआ फ्रेश उसनों जुबिलन फूड को यूज किया कपड़ा पैना उसने आदित बिल्ला फैशन का और अर्विन का लेकिन कपड़ा खरीद के कहां से लाया उसने वी टू रिटेल से और सौपर से खरीद के लाया उसके बाद वो घूमने जाएगा तो कहां से जाएगा एक आम आदमी पॉलों सलेक्ट के जरीये जाएगा और सिने इसने मा तेखने के UM eran गा क्या किया हैं इन उसलेडर के सिने माघा के जांद है पैसे बच जाते हैं फेडरल बैंक इंडियन बैंक और जेन के बैंक में जाकर जमाब भी कर सकता है रात में जब वो सोने आएगा तो टीबी देखेगा एसी पंका फिरी चलाएगा तो इसके लिए हैवल सर वोल्टाज के कंपनी को उसने सलेक्ट किया एक आम आदमी का पोट्फोलियो इस तरह से तयार होता है त दो, तीन, चार, पांच, चाह, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बादा, तेरा, चौदा, पंदरा, तो टोल नूमबर अप इस टौक हमारे पास सोला हो गया तोल नंबर आप सोला हो गया मैं यहां पर लिग देता हूं टॉटल इसटौक कितने होगे तोल स्टौक कर नंबर डाबर का करेंट मार्केट प्राइज हम लोग अभी यहां पर चेक कर लेंगे कि इसमें कम से कम इसको जो लागाना होगा पैसा वो कमसे यहां प्राइज कर लेते हैं को और हरे का इपोति क Taste कर से मार्केट प्राइज के साव से कोशेव साव है तो 306 अड़ है जिसका मार्केट फ्राइज mechan करना चाहोंheart सिर्श तारा सो चाली सिर्फ प्र्राया जब यहां ईगला इस का मझोथ को सिझ यहां कोशीज करें गिए जिसमें यह स्ट्रों कम कर आप कर लिए 3,54 माल नेते हैं मैरिको का प्राइस शब रहा है 3,54 मिलोश है 2,54 ब्हां यहां को पांच सिर्फह लिग दें एक का 70 रुपया का है उस आमादमी का इसमें 25,000 में से 1770 रुपया खर्च हो रहा है टोटल एमांट यहां पर मैं लिग देता हूँ जो आप इन्वेश्ट करना चाहता है वह आमादमी वह 25,000 रुपेज में लगाना चाह रहा है 25,000 का एक पोट्पोलियो बनाना चाह रहा है टोटल स्टॉक नंबर ऑफ 16 होबा कैसे स्टॉक इसमें कोई चार्ट देखने की ज़रूरत नहीं कहीं कुछ नहीं यह ऐसे स्टॉक हैं दोस्तों जिसको आप डेली लाइफ में आप ध्यान दें, डेली लाइफ में आप कहीं न कहीं उसको यूज कर रहे हैं, तो इस इसको जड़ा देखे, अब आता है बजाज कंजूमर, हमने सलेट कर लिया, डावर और मेरिको, बजाज कंजूमर का प्राइज हम लोग देख लें, इसका क्वांटिटी हमने 5 क्वांटिटी लगा दिया दोस्तों, यह ऐसा हुआ, 329 इंटु 5 कर देते हैं, तो हमारा कितना हो गया, 329 इंटु 5, 1645 रुप्या, 1645 रुप्या, पहले हम लोग सारी सीज देखते हैं, अब जुब्लियन फूर, यह बड़ा स्टॉक्स है, याद रिखे रहा दोस्तो तो मैंने यहाँ 1216 रुप्या इसका प्राइज लेग जाए, 1216 रुप्या इसका प्राइज लेग जाए, 2432 रुप्या का जो है, हमारा यहाँ पर इंवेस्टमेंट हो जाएगा, 2432 रुप्या का, अब कपड़ा खरीदेगा, वह आदित्य बिल्ला फैसन रिटेल का, तो हम इसको 207 रुप्या कर देते है, 207 रुप्या का प्राइज चलता है, तो इसको मैं 10 क्वांटिटी देना पसंद करूँगा, 206 और इसको 10, तो यहाँ हो गया हमारा कितना, 206 रुप्या, किलियर है, 206 रुप्या का हमारा इंवेस्टमेंट आदित्य बिल्ला मोगा, अर्वि इन्द लिमिटेट का प्राइज, 74 रुपेज है, तो 74 रुपेज है, इसको मैं 20 क्वांटिटी लगाना चाहूंगा, 20 क्वांटिटी, तो चलिए, हमने यहाँ पर 20 क्वांटिटी यहाँ पर लगाया, 74 के साब से 20 कोने, 24 दूनी के तना होगे, 4 दूनी आट और 20, 24 रुप् इस तरह के हम लोग यूज करना की कोसिस करेंगे, तो अब भी टू रिटेल की बात करें, हमने यह रुपिन कप्डा में लगारा, अब भी टू रिटेल, भी टू रिटेल का प्राइज देख लेते हैं, मेरे ख्याल से भी टू रिटेल 230 के आसपास होना चाहिए, हाँ 237 चल 14 रुपे, 714 रुपे भी हमारा हुआ, सौपर स्टॉप की बात करने, तो सौपर स्टॉप, वी टू रिटेल में में दो क्वांटिटी और बढ़ा देता हूँ, क्यों, 238 इंटू 5, यानि कि 1190 रुपे, अब हम लोग सौपर स्टॉप की बात करते हैं, तो सौपर स्टॉप सौपर स्टॉप का प्राइस जो आ रहा है हमारे पास, 458 रुपे का रहा है, 458 का, तो यहां पर मैं कितना रखना हूँ, 458 इंटू 3, तो कितना आ जाएगा, 458 इंटू 3, 1314 रुपे के आसपास हमारा ये प्राइस आ रहा है, जो भी 25,000 में उपर नीचे होगा, हम यो क्व प्रेसिजन और सखास का जर्मी में इसका दिमांड काफी पढ़ता है, तो अभी हम लोग थॉमस कूप को देखना पसंद करेंगे, थॉमस, थॉमस कूप इंडिया, ठीक है, 236 रुपे, 237 रुपे असपास इसका प्राइस चल रहा है, तो हम लोग 237 लिख जाते हैं, और इ इनक्स लिजर में जाते सिनेमा देखेंगे, तो इसका देख लेता हूं क्या प्राइस चल रहा है, आयनक्स लिजर का, 25,000 में कैसा इस प्रफोलियो बनेगा, 310 रुपे चल रहा है, तो चली हम लोग 4 खॉंटिक्टी ले ले लेते हैं, 310 इंटु 4, 10.4, 14, 12, 1240 रुपे आ अब फेडरल बैंक, IDFC 5 बैंक, इंडियन बैंक और JNK इन सारी स्टॉक्स में देखेंगे, पैसा जब बचा तो जमा करें तो फेडरल बैंक में जमा करेंगे, IDFC 1 में, यानि प्राइवेट और सरकारी, दोनों बैंकों को मैंने मिक्स किया हुए, तो फेडरल बैंक का क्या प्राइस चल रहा है, यहां पर हम लोग देख लेते हैं, फेडरल बैंक का प्राइस, 98 मैं 100 दे जहता हूँ, राउंड फिकर में, सिधे मैं 100 दे जहता हूँ, माल लेते हैं 100 रूपीज है, तो 100 रूपीज है, इसमें कम से का हम लोग कितना क्वांटिक्टी देंगे, 15 क्वा हमारा, करेंट मार्केट प्राइस, इसको मैं देना चाहूंग, लगवक 30, 30, तो 43 इंटू 30, हमारा 1290 रूपीज है, यहां भी खर्च हो रहा है, चली हमने इसमें भी लगा दिया, 1290 रूपीज है, उसका इंडियन बैंक, इंडियन बैंक का प्राइस देटर 230 है, यहां कितन प्राइस पन पर आपका इसमें भी इंवेस्टमेंट हुआ, उसके बाद अब फिर जेन के बैंक की बात करें, जब मुएन कश्मीर बैंक, जो हमने लोग सलेक्ट किया हुआ था, जेन के बैंक, उसको भी हम लोग चेक करते, 52 का प्राइस चल रहा है, हमने इसको 53 लिख देन है, है व्युद्न पराइस क्या चल रहा है दोस्तों, है वल्स का प्राइस चल रहा है, है का प्राइस चल रहा है 777 रुपया तो दो क्वांटिटी काफी है हमारे लिए 728 लिख देता हूं यहां टू क्वांटिटी साथ दूनी 14 अठाथ दूनी 56 तो 1456 रुपय हमारे इसमें ख़र्च हो गए है बल्स में आप वोल्टाज का क्या प्राइस चल रहा है साथ सो यह चैसो कुछ का चल रहा है पांसो चोहत्तर यान 575 रुपय चल रहा है मैं इसमें 575 इंटू थिरी तो हमारा जो इसमें जो प्राइस लगेगा एक सतरा सो पचीस रुपय यह हमारा पोर्टोलियो आप यह सब को जोड़ लेते हैं आद देखते हैं 25,000 आता या नहीं यह पोर्टोलियो बन गया दोश्तों जा ध्यान से देखिए 24,402 रुपय का हमारा पोर्टोलियो बन गया और हमारे पास एमांट कितना था 25,000 तो सारे टैक्स वैक्स लेने में जो चार्जेस कटेंगा ब्रोकरेज लगा के 25,000 के लमसम में आपका यहां पे टोटल में अलग लग जो क्वांटिटी में आपके लिया यह कैसे सलेक्ट किया एक आम आदमी के दिंचरिया से एक आम आदमी के डेली रूटीन में वो क्या क्या करता है उसके हिसाब से वो किस तरह के स्टॉक्स को यूज कर रहा है वो किस तरह के प्रोड़क्ट को यूज कर रहा और उसका price उतना ही portfolio increase करेगा लेकिन फिर भी market चुकिए uncertain है कुछ भी नहीं कहा जा सकता है तो जो भी करेंगे आप अपना risk के हिसाब से करेंगे अपने fancy advisor से सलाह मसवड़ा करके आप इस stock में इंवेस्ट करना चाहें तो यह 25,000 रुपए में एक यह best portfolio मेरे हिसाब से यही बन दाता है तो मुझे जरू कमेंट बोक्स में बता है आपके कमेंट का इंतिजार रहेगा मिलते हैं दोस्तों नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद